बस्ती नेत्र की तरह बस्ती पुटक के भी आठ दोष होते हैं। बस्ती नेत्र के जो आठ दोष हैं वो मैंने इसके पहली वाली वीडियो में बता दिए हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आचार्य चरक ने सिद्धि स्थान में पाँचवें अध्याय के छठे और सातवें श्लोक में बस्ती पुटक के आठ दोष बताए हैं, जो कि हैं विषमाकार, मांसल, छिद्रयुक्त, स्थूल, जालयुक्त, वातल, स्निग्ध और क्लिन्नता। बस्ती पुटक का पहला दोष है विषमाकार। विषमाकार का अर्थ होता है बस्ती पुटक का कहीं पर मोटा और कहीं पर पतला होना। कहीं पर मोटा और कहीं पर पतला होने के कारण जो वस्ती द्रव्य होता है वो वस्ती पुटक में से वेगयुक्त नहीं निकलता, जिसकी वजह से गुदा में सम्यक रूप से प्रवेश नहीं कर पाता। वस्ती पुटक के मांसल होने से उसमें से मांस के सड़ने जैसी गंध आती है। वस्ती पुटक के छिद्रयुक्त होने से जो औषध द्रव्य हमें गुदा में प्रवेश कराना होता है वो वस्ती पुटक में छिद्र होने के कारण उस छिद्र से पहले ही बाहर निकल आता है। यदि वस्ती पुटक मोटा होता है तो उसको हाथ में पकड़ने में असुविधा होती है, जिसके कारण जो चिकित्सक होता है वो उसको ठीक से दबा नहीं पाता और वस्ती द्रव्य गुदा में सही से प्रवेश नहीं कर पाता है। बस्ती पुटक का पांचवा दोष है जालयुक्त। जालयुक्त का मतलब होता है कि जो बस्ती पुटक है वो छोटे छोटे छिद्रों से युक्त है। छोटे छोटे छिद्र जब बस्ती पुटक पे होते हैं तो जो उसके अंदर द्रव्य भरा जाता है वो उन छिद्रों से स्रवित होता रहता है या निकलता रहता है। वस्ती पुटक का छठा दोष है वातल। वातल का अर्थ होता है वायु की उपस्थिति। वस्ती पुटक में वायु की उपस्थिति होने के कारण जब हम उसमें वस्ती द्रव्य भरते हैं तो वो फेन युक्त या झाग युक्त हो जाता है, जिसके कारण जब हम वस्ती द्रव्य को गुदा में प्रवेश कराते हैं तो वो वस्ती द्रव्य के साथ वायु भी गुदा में प्रवेश कर जाती है, जिसके कारण गुदा में क्षोभ उत्पन्न होता है। क्षोभ का अर्थ होता है इरिटेशन होना या प्रिकिंग पेन होना। तो यदि वस्ती द्रव्य के साथ वायु भी गुदा में प्रवेश कर जाएगी तो वो क्षोभ को उत्पन्न करती है। वस्ती पुटक का सातवां दोष है स्निग्ध। स्निग्ध का अर्थ होता है चिकना होना। यदि वस्ती पुटक अधिक चिकना होगा तो वो हाथ से बार बार फिसलता है, जिसकी वजह से चिकित्सक वस्ती द्रव्य को गुदा में सही से प्रवेश नहीं करवा पाता। और वस्ती पुटक का आठवां दोष है क्लिन्नता। क्लिन्नता का अर्थ होता है वस्ती पुटक का अत्यधिक गीला होना। गीले होने में भी वही दिक्कत होती है जो स्निग्ध होने में होती है, उसको पकड़ने में आसानी नहीं होती, जिसकी वजह से गुदा में वस्ती द्रव्य सही से प्रवेश नहीं कर पाता।